नमस्कार दोस्तों, जी हाँ बिल्कुल आपने सही पढ़ा, this is the black day for US democracy. मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि शायद पहली बार ऐसी चीजें देखने को मिल रही हैं कि यूएस का जो congress है, जैसे कि हमारे देश में पार्लियामेंट है, लोकसभा है, राज्यसभा है, वैसे ही वहां पर उसको यूएस congress कहते हैं। तो ये स्थित है Capitol Hill पर और इसीलिए इसको कहा जाता है US Capitol. वहां पर ट्रंप के सपोर्टर्स आ गए और यहां पर उनके द्वारा नारा लगाया गया। इनफैक्ट वो हाउस के अंदर घुस गए थे, जैसे कि हमारा लोकसभा होता है, राज्यसभा होता है, उसके अंदर वहां पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सेनेट के अंदर घुस गए थे। फाइनली जाकर यहां पर जो पुलिस है उनको ये सारी चीजें क्लियर करानी पड़ी, लेकिन यहां पर एक महिला की भी मृत्यु हो गई है, वहां पर शूटिंग की भी खबरें आई हैं। आप यहां पर न्यूज देख सकते हो, US Capitol secured, women dead after rioters storm the halls of US Congress to block Biden's win. तो ये पूरा मामला है क्या, ऐसा अचानक से ऐसा क्या हुआ यहां पर? प्लस यहां पर हमें यह भी समझना है कि यूएस congress के अंदर यहां पर क्या हो रहा था, क्यों सभी लॉ मेकर्स एक साथ मिले थे, जिसको लेकर यहां पर जो ट्रंप के सपोर्टर्स हैं वो Capitol Hill तक आ पहुंचे। तो सभी कुछ मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको यह समझना है कि US Capitol है क्या। इसको हम capitol building के नाम से भी अक्सर जानते हैं। ये बेसिकली एक लेजिस्लेटिव ब्रांच है, मीटिंग प्लेस है यूनाइटेड स्टेट्स congress का। congress जब मैं कहता हूं, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, जैसे हमारे देश के अंदर संसद है, पार्लियामेंट है जिसको कहते हैं, जिसके अंदर लोकसभा और राज्यसभा होता है। लोकसभा आपका लोअर हाउस है, वैसे यूएस के अंदर जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसको लोअर हाउस कहते हैं। और हमारे देश में जिस तरह से राज्यसभा है जिसको हम अपर हाउस कहते हैं, वैसे यूएस के अंदर इसको सेनेट कहा जाता है। तो यही दोनों चीजें दोस्तों यहां पर स्थित हैं और इसको कहा जाता है US Capitol. और बेसिकली ये जो US Capitol है, बेसिकली ये लोकेटेड है Capitol Hill पर, जो कि washington dc में आपको मिलेगा और इसीलिए इसको Capitol Hill के नाम से भी अक्सर आप सुनते होंगे। तो चलिए यहां पर सबसे पहले मैं आपको इसकी एग्जैक्ट लोकेशन भी दिखा देता हूं। तो यहां पर हमें थोड़ा जूम आउट करना पड़ेगा और जाना पड़ेगा यूएसए की तरफ। और यहां पर आप देख सकते हो यह है आपका यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और यहां पर हम देखेंगे यह है आपका washington dc और यहां पर जैसा कि मैंने आपको बताया Capitol Hill पर हमें जाना होगा। और Capitol Hill पर यहां पर मैं इसको सैटेलाइट पिक्चर में कर देता हूं ताकि और अच्छे से आपको समझ में आ जाएंगी चीजें। और जैसा कि आप देख सकते हो यह है दोस्तों आपके दोनों हाउसेज, जैसे कि यहां पर यह है आपका सेनेट जहां पर बैठती है और यहां पर है आपका हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, ये वाला जो आप कॉलम देख रहे हो तो ये लोअर हाउस है और ये वाला आपका अपर हाउस है। और ये पूरा दोस्तों एक हिल पर स्थित है, इसको Capitol Hill कहते हैं। और इसी पर्टिकुलर जगह पर जो ट्रंप के समर्थक हैं वो पूरा आ गए, पहले बाहर वो रहे और उसके बाद वो इसके अंदर एंटर करके चले गए। इनफैक्ट यहां पर उनके द्वारा मार्च किया गया सेनेट के अंदर भी और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के अंदर भी। और इसी की वजह से अब यहां पर दोस्तों क्या हुआ, वेडनेसडे के आफ्टरनून के आसपास यहां पर जो US Capitol है इसको लॉकडाउन करना पड़ गया था, पूरी तरह से लॉकडाउन करना पड़ गया था। लेकिन यहां पर चिंता की बात यह थी कि लॉ मेकर्स यूएस congress के अंदर ही थे। जिस तरह से हमारे देश के अंदर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं वो हाउसेस के अंदर रहते हैं, वैसे ही वहां के जो लॉ मेकर्स हैं वो हाउसेस के अंदर थे और तभी ये आपका जो वायलेंट क्लैश है वो निकल पड़ा और यहां पर president donald trump के जो सपोर्टर्स हैं और पुलिस के बीच में यहां पर काफी ज्यादा क्लैशेस देखने को मिला। क्योंकि यहां पर जो ट्रंप है उन्होंने बेसिकली क्या किया था कि washington में ही ये जो US Capitol है उसके पास ही यहां पर एक रैली किया था। रैली में ट्रंप के बहुत सारे सपोर्टर्स आए थे और आप देख सकते हो कि ट्रंप के द्वारा यहां पर नारा दिया गया we will never give up. और यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, Trump told crowd you will never take back our country with weakness. और इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए बताया जा रहा है कि इस रैली के अंदर काफी ज्यादा भड़काया गया ट्रंप के द्वारा और उनके जो सपोर्टर्स हैं वो फाइनली capitol पर आ गए, ये जो यूएस congress है वहां पर आ गए। So hours later protesters tore down metal barricades. तो यहां पर जो Capitol Hill है आप देख सकते हो इस तरह के पिक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे, बैरिकेड्स वगैरह लगे हुए थे उसको यहां पर उखाड़ कर फेंका गया और यहां पर जो पुलिस है वो riot गियर्स में थी, उन्होंने हटाने की कोशिश की, शील्ड वो पहने हुए थे, पेपर स्प्रे भी यहां पर किया गया, लेकिन उसके बावजूद भी जो क्राउड है, जो सपोर्टर्स थे ट्रंप के, उन्होंने यहां पर शाउट किया नारा ट्रेटर्स कह के। इसके अलावा पुलिस के द्वारा यह भी बताया गया है कि यहां पर कुछ सस्पिशियस पैकेजेस भी पाए गए हैं, मतलब कि काफी ज्यादा आप ये देखिए टीयर गैस वगैरह इस तरह का माहौल, जैसे कि आपको लग रहा हो कि ये यूएस नहीं कहीं और देश की हम बात कर रहे हैं। अब यही नहीं हुआ, ये बेसिकली यहां पर US Capitol के ये बाहर हैं सपोर्टर्स, लेकिन कुछ समय के बाद क्या होता है ये अंदर चले जाते हैं, capitol building के अंदर चले जाते हैं और वहां पर फायरिंग की भी रिपोर्ट्स पाई गई हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि शूटिंग्स वगैरह भी किया गया है पुलिस के द्वारा ताकि प्रोटेस्टर्स को हटाया जा सके। इनफैक्ट जो लॉ मेकर्स थे दोनों हाउसेस के अंदर, उनको यहां पर मास्क भी दिया गया, गैस मास्क दिया गया उनको पहनाने के लिए, ताकि अगर सपोज यहां पर जो पुलिस ऑफिसर्स हैं अगर वो टीयर गैस का इस्तेमाल करते हैं प्रोटेस्टर्स को हटाने के लिए तो जो लॉ मेकर्स हैं वो यहां पर सेफ रहें। और आगे चलकर यहां पर यह भी खबर आती है कि गन्स और टीयर गैस का फाइनली इस्तेमाल किया गया ताकि जो प्रोटेस्टर्स हैं उनको हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सेनेट से यहां पर हटाया जाए। आप यहां पर पिक्चर भी देख सकते हो, ये सेनेट के, ये जो आपका पूरा congress है उसके अंदर की पिक्चर्स हैं। आप ये देखिए, ये जो लॉ मेकर्स हैं आपके हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सेनेट के अंदर किस तरह से छुप के यहां पर बैठे हुए हैं। इस तरह की पिक्चर शायद शायद ही किसी ने इमेजिन किया होगा कि यूएस के अंदर भी हो सकता है। और इसी बीच क्या होता है कि यहां पर एक महिला है, उनकी भी मृत्यु हो जाती है। तो काफी बुरी खबर लगातार यहां पर आ रही थी और इसी सारी चीजों को देखते हुए जो ट्विटर और फेसबुक हैं उन्होंने यहां पर 24 घंटे के लिए टेम्पररी ट्रंप का जो अकाउंट है उसको ब्लॉक कर दिया है, क्योंकि यहां पर लगातार आरोप लगाया जा रहा है कि जो ट्रंप हैं वो एक तरह से भड़काने की कोशिश कर रहे हैं पूरे क्राउड को। और यहां पर आप देख सकते हो जो जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं, इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि जॉर्ज डब्ल्यू बुश भी बिलोंग करते हैं आपके रिपब्लिकन पार्टी से और जो donald trump है वो भी आपके रिपब्लिकन पार्टी से हैं। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो जॉर्ज डब्ल्यू बुश के द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया गया है इन सारी चीजों को लेकर। उन्होंने लिखा है कि we were watching the scenes of mayhem unfolding at the seat of our nation's government in disbelief and dismay. मतलब कि उनको यकीन नहीं हो रहा था कि इस तरह की चीजें हमें देखने को मिल रही हैं। ये बहुत ज्यादा हार्ट ब्रेकिंग है। This is how election results are disputed in banana republic, not our democratic republic. तो यहां पर उनका बस यही कहना है कि इस तरह की ज्यादातर चीजें हमें, जैसे आपका मिडिल ईस्ट के कंट्रीज हो गए, इराक हो गया, सीरिया हो गया, इस तरह की जगह पर हमें देखने को मिलता है। लेकिन पहली बार इस तरह के सीन्स हम यहां पर देख सकते हो। यहां पर आप देख पाओगे यूके के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, उन्होंने इस पूरे घटना को डिसग्रेसफुल बताया। इनफैक्ट जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था उसके जस्ट पहले ही जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने यहां पर इसके बारे में ट्वीट किया और कहा कि distressed to see news about rioting and violence in Washington DC. Orderly and peaceful transfer of power must continue. The democratic process cannot be allowed to be subverted through unlawful protest. तो यहां पर जो अनलॉफुल प्रोटेस्ट हो रहा है इसके थ्रू यहां पर जो पूरा डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उसको हम यहां पर सबवर्ट नहीं कर सकते, हटा नहीं सकते। लेकिन फाइनली यहां पर कुछ समय पहले ये खबर आती है कि यूएस कैपिटल को पूरी अच्छे तरीके से सिक्योर कर लिया गया है फाइनली, और जो लॉ मेकर्स इनसाइड में थे वो सुरक्षित हैं और यहां पर वापस से जो कार्रवाई जो भी किया जा रहा था उनके द्वारा वो अब चालू हो चुका है। लेकिन यहां पर आपके मन में लगातार सवाल आ रहा होगा कि ऐसा क्या हो रहा था आज जिसकी वजह से जो प्रोटेस्टर्स हैं वो आपके यूएस congress के अंदर घुस गए, यूएस congress के अंदर जो लॉ मेकर्स हैं वो ऐसा क्या कर रहे थे। तो आपको याद होगा दोस्तों यहां पर थर्ड ऑफ नवंबर को जो, जो आपका election हुआ था उसका फाइनली रिजल्ट पूरी तरह से आ चुका है, जिसमें joe biden ने 306 सीट जीता है, donald trump ने 232 सीट जीता है। तो यहां पर जो ब्लू कलर वाले स्टेट्स हैं उसको joe biden ने जीता है और जो रेड कलर वाले हैं उसको donald trump ने जीता है। तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर जो 270 का मेजॉरिटी चाहिए उसको अच्छे तरीके से प्राप्त कर लिया है joe biden ने। लेकिन देखिए अब क्या होता है कि यहां पर जो सीट्स जीते जाते हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, बेसिकली इलेक्टोरल कॉलेज कहा जाता है बेसिकली उनको। जैसे कि आप फॉर एग्जांपल कैलिफोर्निया लीजिए जहां पर सबसे ज्यादा सीट्स हैं, इसमें टोटल 55 सीट्स हैं। तो 55 सीट्स जो है बेसिकली जो जीते हैं वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं joe biden को, मतलब कि joe biden ने उनको अपनी तरफ से रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर उतारा था। तो ये जो 55 लोग हैं वो अब फाइनली यहां पर क्या करेंगे, उन्होंने किसको प्रेसिडेंट चुना है, क्या वो joe biden को चुनेंगे कि donald trump को चुनेंगे? ऑब्वियस सी बात है क्योंकि joe biden ने उनको रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर उतारा था तो उनको ये joe biden ही चुनेंगे। लेकिन इसको फॉर्मल तरीके से करने के लिए इलेक्टोरल कॉलेज को यहां पर वोटिंग करनी होती है। तो जब इन सभी लोगों के द्वारा वोटिंग कर ली जाती है उसकी काउंटिंग होती है, उसको वैलिडेट किया जाता है यूएस congress के द्वारा। यूएस congress क्या है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सेनेट। यहां पर जितने मेंबर्स हैं वो क्या करते हैं, इनको एक तरह से वैलिडेट करते हैं कि इन्होंने जो चुना है joe biden को, क्या वो सही है कि नहीं सही है। और आप देख सकते हो इनका जो वोट है वो इस बैलेट के अंदर बंद था। तो जब यहां पर काउंटिंग का प्रोसेस जब जारी हो रहा था जब चीजें चल रही थी तभी यहां पर donald trump के सपोर्टर्स ने धावा बोल दिया आपका यूएस congress के अंदर। और आप देख सकते हो कि यहां पर एक ट्वीट भी है, electoral college ballots rescued from senate floor, if our capable floor staff had not grabbed them they would have been burned by the mob. तो यहां पर उसको जलाया भी जा सकता था जिस तरह के सीन्स आ रहे हैं, तो उसके बाद अगर जला दिया जाता तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती थी। तो बेसिकली यहां पर congress के अंदर क्या हो रहा है इस समय कि यहां पर फाइनल जो प्रक्रिया होती है कि joe biden को चुनने की, वो आपका यूएस congress के द्वारा सर्टिफाई किया जाता है। तो ये सर्टिफिकेशन का पूरा प्रोसेस लास्ट चल रहा था, इसी बीच ये पूरा मामला सामने आता है। तो I hope दोस्तों इसमें सभी कुछ आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहां पर लगातार न्यूज में यह भी चर्चा चल रही है कि जिस तरह का एक्ट किया गया है donald trump के द्वारा, भड़काने की कोशिश की गई है अपने सपोर्टर्स को, इसको लेकर ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये अमेंडमेंट बेसिकली क्या है, यहां पर जो donald trump है, अगर इस अमेंडमेंट का इस्तेमाल किया गया यूएस congress के द्वारा तो donald trump को यहां पर विद इन वन और टू डेज के अंदर भी हटा दिया जा सकता है। वैसे तो ऑफिशियली यहां पर ट्वेंटिएथ ऑफ जनवरी को जो पावर शिफ्ट है वो आपका होना है donald trump से joe biden के बीच में, लेकिन यहां पर अगर यूएस congress अगर चाहेगी तो ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट का इस्तेमाल कर कर यहां पर जो ट्रंप हैं उनको पावर से तुरंत हटाया भी जा सकता है। और इसके अलावा एक और चर्चा चल रही है कि उनको इंपीच भी किया जा सकता है। लेट्स सी कि आगे क्या होता है, बट I hope कि इस पूरे वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि इस समय चल क्या रहा है यूएस के अंदर। तो फाइनली दोस्तों जाने से पहले मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेकर आया हूं, क्योंकि हम प्रेसिडेंट की बात कर रहे हैं, election की बात कर रहे हैं, तो यहां पर भारत के अंदर जो प्रेसिडेंट का election होता है उसमें कौन-कौन से इलेक्टोरल कॉलेज शामिल होते हैं। तीन स्टेटमेंट है, बताइए यहां पर कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, हमेशा की तरह मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.